Dear Student, आज की क्लास में हम आप लोगों के सामने ancient history का एक टॉपिक लेकर के आए हैं और उस ancient history में जैसा कि आप लोग तीनों इतिहास में, जैसे मध्यकालीन इतिहास हुआ, प्राचीन इतिहास हुआ, आधुनिक इतिहास हुआ, तो इन मध्य प्राचीन और आधुनिक इतिहास में अलग-अलग वंशों का क्या रहा है, प्र-, प्रभुत्व रहा है। तो इसी ancient history या प्राचीन इतिहास में जिन जिन वंशों का नाम हम लोगों के सामने आता है उसी के बारे में आज हम आप लोगों के सामने ये क्लास प्रोवाइड करा रहे हैं। और इसको एक ट्रिक के माध्यम से इतना मैं आप लोगों को आसान बना दूंगा कि इससे रिलेटेड अगर क्वेश्चन कभी भी आएगा तो आप इस ट्रिक को अगर याद किए रहेंगे तो आसानी से इसका आंसर आप दे सकते हैं। जैसे कि इसमें जो क्वेश्चन बनता है वो क्वेश्चन इस तरीके से बनता है कि प्राचीन इतिहास के वंशों में नंद वंश के बाद किस वंश का प्रभुत्व स्थापित हुआ, या फिर वंशों का क्रम दे देता है और उस वंशों के क्रम को सही क्रम में अरेंज करना होता है। तो इसका ट्रिक है या इसकी थोड़ी सी भूमिका हम लोग जान लेते हैं, और वो भूमिका है प्राचीन इतिहास, प्राचीन भारत कह सकते हैं या प्राचीन इतिहास। तो प्राचीन इतिहास में भारत की क्या स्थिति थी, प्राचीन इतिहास में भारत की क्या स्थिति थी, तो इस प्राचीन इतिहास में आपका छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व, छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व, और ये जो छठी शताब्दी ईसा पूर्व की बात है, इस छठी शताब्दी ईसा पूर्व में भारत जो था वो क्या था, अनेक राज्यों में विभाजित था। भारत जो था अनेक छोटे-छोटे राज्यों में क्या था, विभाजित था। और ये अनेक छोटे-छोटे राज्यों में जो विभाजित था, इन्हीं राज्यों को किस नाम से जाना जाता था, तो इन्हीं राज्यों को जनपद के नाम से जाना जाता था। और यही जनपद बाद में किस नाम से जाने गए, तो यही जनपद जो है महाजनपद के नाम से प्रसिद्ध हुए थे। ठीक, और इन महाजनपदों की कुल संख्या कितनी थी, तो इन महाजनपदों की कुल संख्या सोलह थी। ठीक, और इसी सोलह महाजनपदों में जो आपका सबसे शक्तिशाली महाजनपद था वो कौन सा था, मगध साम्राज्य था, मगध साम्राज्य। और इसी मगध साम्राज्य पर वंशों द्वारा प्राचीन भारत में या प्राचीन इतिहास में शासन किया गया था। अब इसी मगध साम्राज्य पर जो शासन करने वाले वंशों का क्रम है उसका ट्रिक क्या हो जाएगा, तो इस मगध साम्राज्य पर शासन करने वाले जो वंशों का ट्रिक है वो ट्रिक आपका है हसीन मौसुक कुसात। क्या है, हसीन मौसुक कुसात।
मौसुक कुसात। और इसका संस्थापक का ट्रिक हो जाएगा विसिम चपू वाकुसी, विसिम चपू वाकुसी। अब इस तरीके से ये वंशों का क्रम हो गया और वंशों के क्रम के साथ साथ आपका क्या निकल गया, आपके संस्थापक का नाम भी इसमें निकल गया। अब इसमें देख रहे होंगे कि तीन तीन छः हसीन मौ सु क, ठीक, तीन तीन छः दो आठ, आठ वंशों का ऊपर नाम आया है और उसके साथ साथ आपका आठ अल्फ़ाबेटिकल अक्षर का नाम भी उन वंशों के अल्फ़ाबेटिकल अक्षर के नीचे आया हुआ है। तो ऊपर वाले से आपका क्या निकलेगा, तो ऊपर वाले से आपका निकल जाएगा वंशों का क्रम और उसके बाद से नीचे आपका क्या निकलेगा, तो नीचे आपका इसके संस्थापक का नाम निकलता चला जाएगा। अब इसमें जैसे कि <clears throat> आपका इस तरीके से अरेंज कर लीजिए, हसीन, मौ, सुक, कुसात, और इसी के पैरेलल क्या लिखना है, विसिम चपू वाकुसी, विसिम चपू वाकुसी, ठीक। अब ये ट्रिक जो है ये किसका हो गया, इनके संस्थापक का। और ये क्या चीज़ हो गया, इधर आपका निकलता चला जाएगा वंशों का क्रम, वंशों का क्रम। अब इसी वंशों के क्रम में आपका ह से क्या निकला, ह से आपका एक वंश हो गया हर्यक वंश। देखिए ट्रिक आप अगर याद किए रहेंगे तो ये मान करके चलिए कि उस शब्द से चारों ऑप्शन आपका नहीं रहेगा। तो अगर आपका ट्रिक याद रहेगा तो उस ट्रिक के माध्यम से जो भी उस अक्षर से जो उसमें ऑप्शन में वंश दिया गया है या नाम दिया गया है उससे को रिलेट करके आसानी से आप उत्तर दे सकते हैं। तो केवल अगर ट्रिक भी याद रहेगा तो ऑप्शन आपके सामने दिखाई देगा और उस ट्रिक के आधार पर आप ऑप्शन का आंसर बिल्कुल सही मार सकते हैं। जैसे मान लीजिए ये पूछता है कि आपका नंद वंश के बाद किस वंश के द्वारा शासन किया गया, तो नंद वंश के बाद अगर शासक वंश का नाम अगर देगा तो नंद वंश के बाद आप देख रहे हैं कि मौर्य वंश आ रहा है, तो मौ से आपका चारों ऑप्शन नहीं रहेगा। अब इसमें दे देगा शिशुनाग वंश, शुंग वंश, मौर्य वंश, कर्ण वंश। तो अब अगर आपको हसीन न यानी कि न आया और न के बाद का पूछ रहा है तो हसीन मौ, मौ यानी कि क्या हो गया, मौर्य वंश। तो इस तरीके से नंद वंश के बाद कौन सा वंश आपका आ गया, मौर्य वंश। तो आप केवल ट्रिक याद रखिए और आपके सामने पका पकाया ऑप्शन रखा रहेगा और उसी पके पकाए ऑप्शन से आप ट्रिक के माध्यम से क्या कर सकते हैं, आंसर निकाल सकते हैं। ठीक, तो ह से क्या हो गया, हर्यक वंश।
सी से क्या हो गया? तो सी से आपका निकल गया शिशुनाग वंश, सी से आपका शिशुनाग वंश। न से आपका क्या निकला? नंद वंश। मौ से क्या निकला? मौर्य वंश। सु से क्या निकला? शुंग वंश। क से आपका क्या निकला? कण्व वंश। कु से आपका क्या निकला? कुषाण वंश। और सात से क्या निकला? सातवाहन वंश। ठीक, तो इस तरीके से ये वंशों का अरेंज हो गया। बी से आपका कौन सा शासक हुआ? तो अब बी से आपका दे दिया बिंबसार। बी से आपका क्या निकल गया? बिंबसार। सी से क्या हुआ? तो सी से आपका निकला अमात्य शिशुनाग, अमात्य शिशुनाग। उसके बाद से म से क्या निकला? म से आपका निकला महापद्मनंद, महापद्मनंद। च से आपका क्या निकला? चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य। पू से आपका कौन सा निकला? तो पू से आपके सामने ऑप्शन रहेगा और उसका आंसर हो जाएगा पुष्यमित्र शुंग, पुष्यमित्र शुंग। उसके बाद से वा से क्या निकला? तो वा से निकला आपका वासुदेव कण्व, वासुदेव कण्व। कु से क्या निकला? तो कु से आपका हो गया कुडुल कडफिसेस, कुडुल कडफिसेस। उसके बाद से सी से क्या हो गया? तो सी से आपका निकल गया सीमुक। तो इस तरीके से आपका ये प्राचीन भारत की जो स्थिति थी, इस प्राचीन भारत के स्थिति में ये हसीन मौसू कुसात नामक वंशों द्वारा शासन किया गया। और इसी हसीन मौसू कुसात के साथ आप संस्थापक का नाम याद रखिए और इस संस्थापक का ट्रिक है आपका बिसिम चपू वाकुसी। तो इस तरीके से अगर प्राचीन भारत में वंशों का क्रम पूछ दिया या उसके संस्थापक का नाम पूछ दिया, तो अगर आपके सामने अगर ये ट्रिक आपके दिमाग में रहेगा तो ऐसे प्रश्नों का उत्तर आप आसानी से दे सकते हैं। अब इसको लेकर के हम आगे एक एक टॉपिक पर, हर्यक वंश हो गया, शिशुनाग वंश हो गया, नंद वंश हो गया, इस एक एक टॉपिक पे हम आपको धीरे धीरे क्लास प्रोवाइड कराते रहेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.